तो इस क्वेश्चन में RecentCounter नाम का एक क्लास है जिस पे एक पिंग फंक्शन है। आपको इस पिंग फंक्शन के हेल्प से बताया जाएगा कि टी मिली सेकेंड पे एक पिंग हुआ है और आपको आंसर भी बताना है कि किसी पर्टिकुलर टाइम रेंज के अंदर टोटल आपको कितने पिंग किए गए हैं, उसका काउंट बताना है इस टी वाले मिली सेकेंड को इंक्लूड करते हुए। सो, एक एग्जांपल देखते हैं। लेट सपोज आपके पिंग फंक्शन को टी मिली सेकेंड पे कॉल किया गया और वो टी मिली सेकेंड था वन। तो आप बताओगे कि यार अब तक आपको टोटल इतने रेंज पे कितने कॉल्स हुए हैं, थ्री माइनस थ्री थाउजेंड इतने मिली सेकेंड के रेंज पे, बहुत इंक्लूड इंक्लूसिव है। सो अब तक सिर्फ एक ही कॉल हुआ है, राइट। तो आप वन आंसर रिटर्न करोगे। अगला कॉल अगर आपको आता हंड्रेड मिली सेकेंड पे तो आप बताते हंड्रेड से हंड्रेड माइनस थ्री थाउजेंड इतने मिली सेकेंड्स के रेंज पे आपको कितने कॉल्स हुए हैं। तो इस बार ये दोनों ही उस रेंज पे लाई करते हैं, तो आप बता दोगे टोटल दो कॉल्स हैं, ठीक है। अगला कॉल अगर आपको थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन इतने टाइम पे हुआ तो आप बताओगे कि यार थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन और three zero zero one minus three zero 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 which is one, इतने रेंज पे बहुत इंक्लूसिव हैं, टोटल कितने कॉल्स हुए हैं। तो यहाँ पर ये टोटल तीन कॉल्स हैं, राइट। तो इसका आंसर होता है तीन। अगला कॉल अगर आपको थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू इतने मिली सेकेंड पे होता है तो आपका टाइम रेंज हो जाएगा थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू और यहाँ पे three zero zero two minus three thousand ये हो जाएगा टू। बेसिकली दो से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू इतने रेंज पे टोटल कितने पिंग्स हुए हैं, तो इस रेंज पे ये बंदे लाई करते हैं सिर्फ, राइट। वन इस पर लाई नहीं करता, तो इसका आंसर हो जाता तीन, ठीक है। ये जो टाइम है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर पे है, तब यहाँ पर कंस्ट्रेंट पे दिया हुआ है for each test cases will call ping with strictly increasing value of T, मतलब वो इंक्रीजिंग ऑर्डर पे ही होंगे। अगर आपको करंटली थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू पे कॉल आई है तो अगले वाला जो भी वैल्यू होगा वो ग्रेटर देन होगा थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू, ठीक है। और आपके जो पिंग का रेंज है, टी का रेंज जो है वो वन से लेके ten raise to the power nine है। तो क्वेश्चन में यही करना था, आप इसे ट्राई कर सकते हो सॉल्व करने को। क्वेश्चन का लिंक डिस्क्रिप्शन पे ही होगा, ठीक है। तो देखते हैं इसे कैसे सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन में बेसिकली आपको पिंग आएगा, राइट। तो लेट सपोज सबसे पहले वन पे पिंग आया और फिर हंड्रेड पे पिंग आया। तो आपको क्या करना था, आपको इस रेंज पे टी माइनस थ्री थाउजेंड से लेकर के टी इतने रेंज पे टोटल कितने पिंग्स हैं उसे काउंट करना है, राइट। और इस पे एक इंपॉर्टेंट कंस्ट्रेन क्या था, कंस्ट्रेन या फिर इंफॉर्मेशन, वो था टी इंक्रीजिंग है।
राइट। तो जब आपको वन आया था, टी की वैल्यू वन आई थी, तो आपने इस रेंज पे फाइंड किया minus two nine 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 से लेकर के वन, राइट। जैसे ही टी की वैल्यू इंक्रीज हुई, क्योंकि टी की वैल्यू हर बार इंक्रीज ही होगी, राइट। अगर ये वैल्यू इंक्रीज होता है तो ओवरऑल पूरा पूरा आपका ये वाला वैल्यू इंक्रीज होगा। आप बेसिकली जो मिनिमम बंदा था आपके रेंज का वो बढ़ जाएगा, राइट। तो जब आपको हंड्रेड मिला तो आपने अपना रेंज क्या किया, minus two nine zero zero से लेकर के हंड्रेड, ठीक है। आपका जो मिनिमम वाला बंदा था वो यहाँ पे इंक्रीज हो गया, ठीक है। यहाँ पर आंसर आंसर तो अभी इस केस पे वन था और इस वाले केस पे इतने रेंज पे टू है, ठीक है। अगले बंदे को देखते हैं, अगर अगला बंदा आया थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन पे, तो आपने अगेन अपना रेंज बढ़ाया, कितने से बढ़ाया, तो three three thousand one minus three thousand ये वन हो जाएगा और ये थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन, राइट। यहाँ पर आप देखो जो मिनिमम वैल्यू था वो फिर से इंक्रीज हो गया। अभी बेसिकली आप क्या कर रहे हो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इतने रेंज पे ढूंढ रहे हो वैल्यूज़ को, राइट, उतने का काउंट कर रहे हो आप। एक नया वैल्यू लेके आते हैं, अभी तो वैसे तीन बंदे हैं इस रेंज पे, राइट, तीन आंसर होता। एक वैल्यू और लेके आते हैं थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू, आपका रेंज अगेन इंक्रीज होगा, ये हो जाएगा टू से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू तक, ठीक है। जो मिनिमम बंदा था वो फिर से इंक्रीज हो गया। आपने इससे पहले टू से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन तक सर्चिंग की थी, अभी आप यहाँ कहीं हो गए, राइट, टू यहाँ पर होता कहीं पे, वो अलग बात है कि टी पे वो वैल्यू कभी नहीं आई, लेकिन आपका रेंज यहाँ से यहाँ तक है, राइट। इस वैल्यू को अभी आपको काउंट नहीं करना है, अभी टोटल जो वैल्यूज आपके रेंज पे हैं वो तीन ही हैं, ठीक है। मुझे ये दिखाने का क्या मतलब था, ये दिखाने का मेरा क्या मकसद था, तो ये दिखाने का यही मकसद था कि जो मिनिमम वैल्यू था वो इंक्रीज हो रहा है। अभी आपने वन को काउंट नहीं किया, नेक्स्ट स्टेप पे क्या होगा इससे, वेल टी की वैल्यू फिर से इंक्रीज होगी, तो यहाँ पर थ्री ज़ीरो ज़ीरो फोर या थ्री ज़ीरो ज़ीरो एट या फोर ज़ीरो ज़ीरो ऐसे आएंगे वैल्यूज़, राइट। तो आपने इस वैल्यू को जो डिस्कार्ड किया है अगले स्टेप पे भी वो काउंट नहीं होने वाला। क्यों नहीं होने वाला? क्योंकि जो मिनिमम रेंज था वो बढ़ चुका है। अगले बारी हो सकता है कि आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक काउंट करो, ठीक है। उसके अगले वाले स्टेप पे आपका रेंज और इंक्रीज होकर यहाँ से यहाँ तक चले जाएगा, राइट। सो जिस वैल्यू को आपने डिस्कार्ड किया था वो आप बाद में कभी भी यूज़ करने वाले नहीं हो, ठीक है। तो हम इस बार क्या करने वाले हैं, नए वैल्यूज़ आएंगे, हम पुराने वैल्यूज़ को जो हमारे रेंज से वैलिड नहीं है, हमारे रेंज पे नहीं आते, ठीक है, उन्हें हटाते जाएंगे। तो एक बार देखते हैं इसे कैसे करना है हमें। तो सबसे पहले पिंग फ़ंक्शन पे वन आया तो आपने कोई डेटा स्ट्रक्चर बनाया यहाँ पे, उस डेटा स्ट्रक्चर पे वन को स्टोर करके रख दिया। ठीक है, अगले बारी आया हंड्रेड तो उस डेटा स्ट्रक्चर पे आपने हंड्रेड रख दिया। बेसिकली डेटा को आपने इस डायरेक्शन पे इनपुट किया। इसके बाद आया, मान लो टू हंड्रेड आया। अच्छा मैंने मैंने आंसर काउंट नहीं किया अभी तो चलो कोई बात नहीं। अभी आपके रेंज पे हंड्रेड आया था जब तो आपने देखा कि यार मुझे minus two nine zero zero से लेकर के हंड्रेड इतने रेंज का वैल्यू काउंट करना है, राइट। तो अभी सभी रेंज पे हैं, अभी कोई भी बंदा हटने वाला नहीं है। अगला वैल्यू आया टू हंड्रेड। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको minus two eight zero zero से लेकर के टू हंड्रेड इतने रेंज का वैल्यू काउंट करना है, ठीक है। अभी भी ये वैल्यू जो है वो रेंज पे ही है, इसे हम नहीं हटाएंगे। अगला वैल्यू देखते हैं फिर। अगला वैल्यू अगर आया थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन, अभी आपका रेंज है वन से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन, दोनों इंक्लूसिव है। अगेन आपने चेक किया क्या जो सबसे स्मॉलेस्ट बंदा है, जो ये वाला बंदा था, वो क्या मेरे रेंज से बाहर गया है, तो अभी वो रेंज से बाहर नहीं गया, वो अभी भी इक्वल टू वैल्यू है, राइट। और यहाँ पर इंक्लूसिव का साइन है, तो इसे हमें इंक्लूड करना है, हटाना नहीं है। दूसरे बंदे को लाओ, अभी टोटल चार बंदे हैं आपके पास, राइट, और आपका आंसर भी चार है। अगला वैल्यू आया थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू, आपने क्या किया, आपने अपना रेंज बढ़ाया दो से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो टू तक, राइट। आपने देखा कि यार अभी जो स्मॉलेस्ट बंदा था उसे मैं डिस्कार्ड कर सकता हूँ, राइट, वो मेरे रेंज पे फिट नहीं हो रहा है। पहले के कंपैरिजन पे रेंज का वैल्यू बढ़ गया, तो ये वैल्यू उसको जाना पड़ेगा, ठीक है। सो इस वैल्यू को आपको बेसिकली अभी निकालना है। इसको क्यों निकालना क्यों है, क्योंकि हमें बाद में भी इसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो बेसिकली इस डायरेक्शन पे आपने चेकिंग की और इसी डायरेक्शन पे आपने वैल्यू को रिमूव भी किया है, ठीक है। अभी आपके पास टोटल चार बंदे हैं और ये बंदा जो है वो आपके रेंज पे है, ये बंदा स्मॉलेस्ट है, पहले यही चेकिंग होना था, ठीक है। तो आपका आंसर अभी भी फोर आया, राइट। अगली वैल्यू के लिए देखते हैं। अगला value let suppose three zero one zero या फिर थ्री वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अगर ये वैल्यू आता तो आपका रेंज होता वन ज़ीरो ज़ीरो से लेकर के थ्री ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो इस रेंज पे आपने फिर से चेक किया, ये वैल्यू जो है वो करेक्ट है, रेंज पे आती है, तो आपने कुछ भी नहीं किया। आपके पास टोटल इतने वैल्यूज़ हैं, हंड्रेड से बड़े और इस बंदे से छोटे, टोटल वही वैल्यू तो है आपके पास, राइट। अगेन आपका आंसर है चार।
चार नहीं, ये आंसर हो गया एक दो तीन चार पाँच। दूसरे ढंग से बोल सकते हैं आपने जितने वैल्यूज़ को स्टोर करके रखा है आपका पूरा पूरा आंसर वही है। लेट सपोज अगला वैल्यू आया सिक्स ज़ीरो ज़ीरो टू, ठीक है, आपका रेंज कितना इंक्रीज हो जाएगा, तो सिक्स ज़ीरो ज़ीरो टू में माइनस कर दो थ्री ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो आपका रेंज हो जाएगा टू ज़ीरो ज़ीरो थ्री, यहाँ पर से सिक्स ज़ीरो ज़ीरो टू तक, राइट। आप अभी चेक करोगे क्या मेरा जो स्मॉलेस्ट वैल्यू मुझे चाहिए था, मतलब जिससे मुझे बड़े वैल्यू चाहिए, ये उस रेंज पर लाई करता है, ये लाई नहीं करता, इसे मैंने पॉप कर दिया यहाँ से, यहाँ से रिमूव हो गया। अब अगेन देखो ये वैल्यू भी इस रेंज पे लाई नहीं करता है, राइट। तो आपको जितने वैल्यूज़ होंगे जो रेंज पे लाई नहीं करते उन सभी को रिमूव करना पड़ेगा। इसे भी रिमूव कर दिया, यहाँ थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन वो भी इस वाले बंदे से छोटा ही है, इसे भी रिमूव कर दो। अब ये बंदा आया, ये मेरे वैल्यू से इक्वल है या मेरे वैल्यू से बड़ा है, राइट। ये बंदा बिल्कुल करेक्ट है, छोटे बंदे को मैंने हटा दिया, रिमूव कर दिया। अब जो वैल्यूज़ बच गए हैं, ये बंदा इस रेंज पे है और ये सिक्स ज़ीरो ज़ीरो टू इस पे है, राइट। और इसके बीच के तो वैसे भी इंक्लूड करने हैं, बीच के सभी बंदे इंक्लूड होते हैं, राइट। आपके पास अभी टोटल टोटल तीन नंबर्स हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो डेटा स्ट्रक्चर था जिसमें मैंने इस डायरेक्शन पे वैल्यूज़ को ऐड की थी और इस इस डायरेक्शन पे वैल्यूज़ को रिमूव की थी, ये फंक्शनलिटी हमें Queue में मिलेगा, राइट। तो अभी हम Queue के यूज़ Queue को यूज़ करके ये काम करने वाले हैं और इस पे हमारा जो डेटा का ऑर्डर है, डेटा का इंसर्शन ऑर्डर, वो भी प्रिजर्व होता है, राइट। तो मैंने जिस इंक्रीजिंग ऑर्डर पे वैल्यूज़ को यहाँ पे रखा है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर पे ही निकलेंगे, मैं ये श्योर हूँ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमें बेसिकली करना क्या है, जब भी आपको टी डेटा मिलता है तो आपको Queue पे ऐड करना है, राइट। Queue पे ऐड कर दो उस टी को और अब स्टार्टिंग से आप रिमूव करना शुरू करोगे। कितने को रिमूव करोगे, तो बेसिकली आपका जो मिनिमम वैल्यू है, मीन आपको T minus three zero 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 इतनी की रिक्वायर्ड है या फिर इससे बड़े की रिक्वायर है, राइट। आपको इस मीन से इक्वल टू या फिर इस मीन से ग्रेटर वैल्यू की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो जो भी बंदा, मतलब आपके Queue के पीक पे जो भी बंदा छोटा होगा इस मिनिमम से, आप उसे रिमूव करोगे, ठीक है। और ये काम लूप पे होगा, ये काम लूप पे होगा। जब तक Queue के पीक से छोटा बंदा आता है आप उसे रिमूव करते जाओ, ठीक है। और लास्ट पे आपका जो आंसर है वो Queue पे जितने एलिमेंट्स बचे हुए हैं वो होंगे, तो Queue डॉट साइज ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है यार। तो इसे इम्प्लीमेंट करते हैं जल्दी से।
बेसिकली हमें एक Queue की रिक्वायरमेंट है तो एक Queue बना लेते हैं। आप यहाँ पे लिंक लिस्ट की जगह एरे डी Queue भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एरे डी Queue वैसे ज़्यादा सही परफॉर्मेंस देगा इस केस पे, क्योंकि आपका जो रेंज है वो फिक्स्ड है, राइट, इतने रेंज पे फिक्स्ड है, ठीक है। दोनों ही काम कर जाएंगे। तो अपना वर्क पहले आके Queue पे ऐड कर दो और फिर रेंज आपका क्या होगा, minimum equal to T minus three zero zero zero. अब जब तक Queue के पीक पे वैल्यू जो है वो छोटा होता है मिनिमम से, आप उसे भी निकाल दोगे तो Queue डॉट रिमूव, वो स्टार्टिंग वाला बंदा ही निकलेगा, राइट। और लास्ट पे Queue डॉट साइज जितना भी है वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये काम तो कंप्लीट हो गया, इसे चला के देखते हैं, ठीक है। तो ये सही से काम कर रहा है बिल्कुल। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी तो देखते हैं, ठीक है। कोड को एनालाइज करते हैं। जो पहला कंडीशन है वो तो एक बार में काम करता है, ओ ऑफ वन का है, ये भी ओ ऑफ वन का है और लास्ट वाला भी ओ ऑफ वन का है, राइट। काम रिपीट हो रहा है यहाँ पे, राइट, यहाँ पे लूप लगा है। तो हमें बेसिकली इस बंदे को फाइंड करना है कितने बार चल रहा है। बाकी सभी तो एक बार ही चल रहे हैं, ओ ऑफ वन की कॉम्प्लेक्सिटी वाले हैं, कांस्टेंट बोल सकते हो, कांस्टेंट की कॉम्प्लेक्सिटी के हैं, ठीक है। तो देखते हैं ये कितने बार वर्क करता है ये वाला लूप। आपने एक Queue बनाया, Queue में सबसे पहले आपने ए ऐड किया, ठीक है। तो पहली बार में तो अंदर वाला लूप नहीं चलेगा। आपने कंडीशन चेक किया, अब बेसिकली पीक पे ए ही पड़ा हुआ है, राइट, पीक पे ए है और मिनिमम चेक कर रहे हो आप उसके लिए, वो ऑलवेज रेंज पे होगा, तो ज़ीरो हो गया ये, ज़ीरो टाइम्स ये चला था लूप। अगला वैल्यू बी आया तो क्या हो सकता है, हो सकता है बी रेंज पे है, राइट। पॉसिबल है कि ए आपके रेंज पे नहीं होगा या ए आपके रेंज पे होगा, यही दो बात हो सकती हैं इसके लिए। तो अभी अगर मैं मान लूँ कि यार ये लूप एक बार चला और ये बंदे को आपने रिमूव कर दिया, अगला बंदा फिर से सी आया, अब अगेन अगेन इस पे आ गया डाउट कि ये आपके रेंज पे हो गया नहीं होगा, राइट। अभी मैं श्योरिटी से नहीं बोल सकता कि यार लूप चलेगा और इस बंदे को रिमूव करेगा ही करेगा, क्यों नहीं? क्योंकि ये पूरा पूरा जो है वो वैल्यू पे डिपेंड करता है। क्वेश्चन ने मुझे डिफरेंट वैल्यू दिया, ये लूप डिफरेंट बार चला, राइट। तो मैं सिर्फ एज्यूम कर सकता हूँ कि यार ये बंदा ना कुछ एक्स टाइम्स चला होगा, एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, लेकिन कुछ एक्स टाइम ये चला होगा। अगला बंदा डी आया तो आप अगेन इन दोनों पे आप बोलोगे यार हो सकता है कि बी रेंज पे हो या नहीं हो, हो सकता है सी रेंज पे हो या नहीं हो, राइट। इस बार भी आप एज्यूम करोगे कि ये वाई बार चला होगा। तो ऐसे करते करते आपको टोटल एन आइटम्स मिले, ठीक है। जब एनथ आइटम आया तो आप क्या बोलोगे कि यार मुझे अभी भी पता नहीं कितने बार चला, लेकिन हो सकता है कि जेड टाइम्स चला होगा, ठीक है। अब देखो जब आप इस लूप को एक बार चलाते हो तो वो उस बंदे को रिमूव कर देता है, राइट। ये रिमूव वाला काम कितने बार होगा? अगर आपने अपने Queue पे एन आइटम्स को इंसर्ट किया है तो रिमूव भी एन आइटम्स ही हो सकते हैं, राइट। जब भी लूप चलता है एक बंदा निकल जाता है, तो इन सब का सम जो है वो बिल्कुल वर्स्ट कंडीशन पे यही होगा कि सभी बंदे को आपको रिमूव करना पड़ गया। तो zero plus one plus X plus Y जाते आते जेड, ये पूरा पूरा जो एक है वो वर्स्ट कंडीशन पे सभी बंदों को रिमूव करेगा। एक्चुअल में लास्ट बंदा रह जाएगा, ठीक है, अभी के लिए इग्नोर करते हैं। तो वर्स्ट कंडीशन पे एन बंदे पूरे रिमूव हो गए, आपको कॉम्प्लेक्सिटी मिल गई बिग ओ ऑफ एन की, ठीक है। लेकिन ये बिग ओ ऑफ एन एक बार का कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, ये तो ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी है। इस वाले लूप का ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी है कि वर्स्ट कंडीशन पे एन बार चला होगा, एक बार के लिए आप नहीं बोल सकते। देखा था हमने क्यों, क्योंकि हम श्योर नहीं है वैल्यूज़ क्या होंगी, राइट, ज़ीरो वन ऐसा। तो ऑन एन एवरेज आप क्या बोल सकते हो? एवरेज में आप ये बोलोगे कि यार जो पिंग फंक्शन है अगर ये एन टाइम्स चला है और ये पूरा ओवरऑल पूरे फंक्शन के कॉल में पूरे लाइफ टाइम में ओ ऑफ एन का कॉम्प्लेक्सिटी देता है, तो ऑन एन एवरेज ये एक बार के लिए O of N, O of one पे काम कर रहा है, ठीक है। ये एग्जैक्ट नहीं है, ऑफकोर्स ये एग्जैक्ट नहीं है। हो सकता है कि पहले बंदे को ऐड किया ये लूप ज़ीरो बार चला, दूसरे बंदे को ऐड किया लूप ज़ीरो बार चला, तीसरे चौथे सभी के लिए एन माइनस वन बंदे तक ये ज़ीरो टाइम ही चला, और जब एन वाला बंदा आया तो इसने पूरा पूरा लूप चला दिया, टोटल एन टाइम चला दिया, राइट। तो यहाँ पर पूरा पूरा वो O of zero constant, right, O of one का काम कर रहा था, यहाँ पर भी ओ ऑफ वन का काम कर रहा था, आखिरी पे एक बार जाके ओ ऑफ एन का काम किया, ये भी पॉसिबल है। लेकिन एवरेज केस में आप यही बोलोगे कि यार big O of N, big O of one, ठीक है। तो हमारा पूरा पूरा कोड कितने पे चल रहा है, जितने बार भी इस पिंग फंक्शन को कॉल किया गया आपने ओ ऑफ वन पे काम कर दिया, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो पे।